विजनौर की शहर कोतवाली पुलिस ने 20 अक्तुबर को जोधुबाला के रहने वाले दो लोगों के साथ मारपीट और गाली गलोच करने के आरोप में तीन आरोपियों को गिरफतार किया है पुलिस ने विजय पुत्र बलवीट, सोनू पुत्र राम किशन और मवासी पुत्र गोकल निवासी और अरंपुरहाजी उर्फ जोधुवाला को पकड़ कर उनका चलान करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है आप देख रहे हैं जनादेश भारत न्यूस चैनल पर हमारे सहयोगी समवाददाता निरजपाल की यह लेटस्ट खबर हिंदी में देखिये आगे क्या हुआ जानकारी के अनुसार 20 अक्टूबर को मामूली विवाद के चलते आरोपियों ने बॉबी और महिंड नामक दो लोगों के साथ मार पीट की और जान से मारने की नियत से हमला किया इसके साथ ही जाती सूचक शब्दों का इस्तिमाल भी किया गया था इस घटना के बाद घायलो के भाई ब्रमपाल की तहरीर पर पुलिस ने केस दर्च किया और मामले की जाच शुरू की शहर कोत्वाल उदर प्रताप ने बताया कि आरोपियों को विरफ्तार कर लिया गया है और उन्हें न्यायाले के समक्ष पेश किया जाएगा फुलिस अब पूरी तरह से मामले की जाच में जुटी हुई है